आज हम बात करेंगे अच्छी सेहत और वह सभी काम जिससे इसे बरकरार रखा जा सकता है। अच्छी सेहत जो सिर्फ़ एक बार मुफ़्त में मिलती है और अगर एक बार चली जाए तो कीमत देकर भी वापस नहीं मिलती है। अगर मिल भी जाए तो इसके लिए भारी कीमत चुकानी पड़ती है। अच्छी सेहत ना तो किसी को दिया जा सकता है और ना ही इसे बांटा जा सकता है। इसे सिर्फ़ हासिल किया जा सकता है। अच्छी सेहत के कुछ शर्त हैं जो इस प्रकार है। संतुलित आहार हमें अपने बॉडी के सभी काम को करने के लिए, अच्छी तरह से करने के लिए Balanced diet की ज़रूरत होती है। इसके लिए हमें दूध, सेब, अनार, केला, दाल, घी, अंडा, मांस, मछली, सब्ज़ी की ज़रूरत होती है, जिसे हम संतुलित आहार कहते हैं। ताज़ा भोजन और पानी। हमें हमेशा फल और सब्ज़ी ताज़ा और अच्छी तरह धोकर ही खाना चाहिए और तुरंत का पका भोजन खाने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि खाना खाने में जितना देर होगा उतना ही रोगाणु उसे नुकसान पहुँचा सकेंगे। साफ़ हवा। हमें यह कोशिश करनी चाहिए कि हमारा घर हवादार हो, घर में एग्जॉस्ट फैन हो जो घर के गर्म हवा को बाहर निकाल सके, धुआँ रहित चूल्हा हो। साफ़ हवा के लिए हमें सिर्फ़ सवेरे उठकर टहलना चाहिए, क्योंकि इस समय वायु कम दूषित होता है। खुद की सफ़ाई, खुद की नियमित सफ़ाई भी अच्छी सेहत की शर्त है। इसके लिए हमें टॉयलेट से आने के बाद या खाने से पहले साबुन से हाथ धोना, ब्रश करना, नियमित रूप से नाखून काटना, प्रतिदिन नहाना इत्यादि काम करना चाहिए। एक्सरसाइज और रेस्ट। बॉडी और ब्रेन को healthy रहने के लिए एक्सरसाइज और रेस्ट की काफ़ी ज़रूरत होती है। जहाँ रेगुलरली एक्सरसाइज हमें हार्ट की बीमारी, जोड़ों के दर्द और आलस से बचाता है, वहीं रेस्ट भी हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। इससे मेंटल प्रेशर यानी दिमागी तनाव कम होता है, थकावट दूर होता है, ताज़ा अनुभव महसूस करते हैं। हमें कम से कम दिन में छः से आठ घंटा सोना चाहिए। अगला है Vaccination. बीमारी से बचने और healthy रहने के लिए हमें अलग अलग बीमारियों का वैक्सीन भी लेने की ज़रूरत होती है, जो हमें उन बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है और हम उन बीमारियों के होने का चांस भी ख़त्म हो जाता है।
Good habits, अच्छी आदतों का मतलब यहाँ उन चीज़ों का सेवन से बचना है जो हमारी सेहत को धीरे धीरे बर्बाद करता है और हमें कुछ पल का आनंद तो देता है, जैसे सिगरेट पीना, खैनी खाना, शराब पीना, नशीले टैबलेट्स या सिरप पीना, लेकिन इसका बाद में बहुत बड़ा नुकसान हमें भुगतना पड़ता है। Health Education, अक्सर लोगों को बीमारी की जानकारी की कमी की वजह से बीमारियाँ हो जाती है। अगर हमें मालूम हो कि किन गलतियों के वजह से कौन सी बीमारी होती है तो हम उन गलतियों से बचेंगे और स्वस्थ रह पाएंगे। शुक्रिया। अगली वीडियो में जल्द ही हम आएंगे और बताएंगे कि हमारी सेहत खराब होने की क्या-क्या वजह है।